हाटी जी सोन्या जी ओके सर तो यह रहा अपना पहला क्यूसन पहले क्यूसन है कि तीन संक्या को उस्ता है वो है ठाइस यदि पहले संक्या दूसरी संक्या की आदी वो तीसरी संक्या है वो दूसरी संक्या की दोगुनी है तो तीसरी संक्या कितनी होगी पहले क्यूसन का पहल तुसार, कवीराज, मीना जी जी सरहरियोम, ओके सर। पपी सिंग जी से हयर हलो कैशिव सर। चले सर। पहले क्यूशन का राइट ताम से बता देजी कौन बताएंगा। टोटल तीन संक्या है, तीनों कौश देर खाया 28 है, पहली संक्या है वो दूसरी संक्या की आदी है और तीसरी संक्या है वो दूसरी संक्या की दुगुनी है कौन देगा से उतर, अज्जा जी शाम जी थोड़ा सा चाय कर लीजे कहीं न कहीं पहली संक्याद दूसरी की आद्धी और तीसरी संक्याद दूसरी की दुगुनी है और कौन देगा राइटां सर पंकत जी जी सर देरे सर कोई बात नहीं से लिए आप राम से कर लीजे सर ओके सर जी बिलकुल मनोज जी आप कब इसे हिया था चली ए हो जाएगा राइट आंसर इसका कापी टाइम ले लिया आपके आपके और परकास जी आपका भी सही है सर चली क्योंसर नमर दो देखिए दो संक्याद का गुणन फलैब हो है 216 मैं तो स्मापर्ति अच्छे है और लगू तम स्मापर्ति आपको बताना कितना होगा दूसरे का राइट आंसर सर परकास संदानी जी जी सर विलकुल दूसरे का बता दीजी सर दो संक्याद का गुणन फल 216 है सुरेंदर जी जी सुरेंदर जी आपका सही आ रहा है तूसर जी आपका भी सही है विकास आपका भी सही है ओके सब बवानी सिंग जी 36 हो जाएगा इसका राइट आंसर डी ये मारा सही उत्तर है चले क्योसर नमर तीन कि 0.003 है वो किसके सम्तुल्य है असोक जी तरुन, सुनील, मनोज आवका सही आया था चले तीन नमर का राइटान से बता दीजी सा बिल्कुल इजी सा क्यूसन है जी सर ओके तो जी ओके बी और चार अमर देखिए कि चार कर्मागत सम संक्यों का योग भाला साथ सो अर्तालिस और में से सबसे छोटी संक्या कौन सी होगी ये बताना है चार का राइटान सासा डेके मिरवाल जी जी सर परकास चंदानी ओके सराव का भी सी है चले चार का हमारा सेयूत रह वो हो जाएगा एक सो चोरासी सी है वो राइट अंसर है और पांच नमर देखिए कोई बात नहीं है था आपर राम से कर लिजे जिक्के थोड़ा स्पीड से कर लेंगे पांच नमर है कि एक पुरूस और एक ही दिन पैदा हुए उसके जुडवा पूत्रों की ओस्त आयू है वो है तीस वर्स पीता और उसके एक पुत्र की आयू का अनुपात है पांच नुपात दो तापको बताना है कि पीता की आयू कितनी है जुडवा बच्चे वाली चीज़ थोड़ा सा नोट कर लेना पांच का सही उत्र बता दिए लक्षमी जी जैसे मैट के क्यूसंस खतम होते हैं उसके बाद स्टार्ट हो जाएगी पांच का राइटांस है जी बिल्कुल पचास वर्स हो जाएगा ये राइटांस है और छे नमर देखिए कि एक केकेट खिलाड़ी ने 120 रन बनाई जिसमें 6 चोके और 6 चके सामिल है उसने कितने पर 30 रन है वो दोड़कर बनाई थे चैकास सही होता है बिल्कुल लिजी सा क्यों सने है साथ टोटल 120 रन है चकों से 36 हो गए विकास जी बिल्कुल सही है आपका चोकों से 24 तब 60 रन उनने चोके चके से बना लिए और 60 रन वैसे तो 50 परसेंट हो गए जी शुरेंदर जी आपका भी सही है साथ चले बी हो जाएगा सही होता 50 पर 30 और क्यूसर नमर साथ देखिए एक आयत के लंबाई उसके चोड़ाई से दुगुनी है यदि आयत का चेतरफल बैतर वर्ग शेमी है तो लंबाई बतानी है की लंबाई कितनी है सुरेंदरती, संजय, यसीज, खान, भानो परताब, सुरेंदरती आपका सही है था पुस्पा जी सर रगो पुरताब जी, मनोज मुरारी चले साथ नमर का राई टानसर बता दीजी सर, साथ का क्या होगा परकास संदानी जी पुस्पा कौमराऑब का भी सही है साथ का राई टानसर कौन होगा मित्धुन जी जी बिलकुल सही है है आपका मंजुद जोशी आप कभी है चलिए साथ का राइट आंसर हो जाएगा बारा सिमी बरत असोग जोली आप कभी सही है पूनम सुरेंदर और आठ हमर देखिए A, B, C, A काम को है वो 20 दिन में, 30 दिन में और 60 दिन में समाप्त करते हैं यदि A लगातार कारिय करें और हर तीसरे दिन B और C, B, A के साथ मिलकर काम करें तो कितने दिन में काम पूरा हो जाएगा आठ का राइट आंसर पहले दिन A काम करता है दूसरे दिन भी A केला काम करता है तीसरे दिन है और A के साथ B और C तीनों मिल जाते हैं, ये तीन दिन का काम है आठ का राइट अंसर असोग जी रगू परजापत जी एक और भी थे जिनका परताब था सर चलिए शेनी जी आपका भी है, सुरेंदर जी आपका भी सी है ये सिर्ज पंदरा दिन हो जाएगा, ए से उत्तर है इसका चलिए नो नमर देखिए नो हमारा है, कि A तदा B मिलकर एक कारिये को उठारा दिन में स्वाफ्ट कर सकते हैं जोकि B तदा C मिलकर इसे 24 दिन में और C तदा A मिलकर इसे 26 दिन में स्वाफ्ट करते हैं तो A, B, C तिनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करतेंगे ये पर D ओप्षन अगर अगर आद दिखनी रहे तो D है वो 11 है, लिख देता हूं मैं D ओप्षन में 11 दिन है जब नो का राइट आंसर रामशुरूप जी, संजे कुमार, जी बिलकुल 16 दिन हो जाएगा और 10 नमर देखिए, कि A, A काम को 15 दिन में समापद कर सकता है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर B option विए है वो 14 दिन है 10 का right answer येसिन खान जी जी आपका सिए है सर जी जी तनाराम जी जी 12 दिन लगेंगे C हो जाएगा इसका C उत्तर चले 11 नमर देखिए कि उस वरक का चेतरपल ज्यात करो जिसका विक्रण जो है उसकी लंबाई 6 मीटर है विक्रण की लंबाई 6 मीटर है तो सुवरक का चेतरपल बताना है सुरे अंदर विशनवी क्यो सन खर ले बेटा जी 11 का राइट आंसर राजा जी जी राजा जी कैसे हो सा ओके तो 11 का हमारा C उत्तर वो जाएगा ठारा वरक मीटर C राइट आंसर है अनीता आपका सही है था गोदारा जी आपका भी सही है चले क्योसर नमर 12 देखिए कि एक आलताकार पारेक की लंबाई है 90 मीटर और चोड़ाई है 60 मीटर इसके अंदर 4 और है वो 5 मीटर चोड़ा रास्ता है उस रास्ते पर 15 रुपए परती वर मीटर की दर्शे रोड़ी विचाने का काम है तो टोटल खर्चा कितना आएगा ये आपको बताना है 12 अगा सेयुतर बता दीजी साथ इससे बिलकुल दिरे दिरे कर रहे हैं अप मैथ राम से कर लिजे जी के तेज कर लेंगे दोड़ो जी सुरेंदर जी सहीता पीछे वाला आपका ये बता दीजी इसका राइट आंसर बारा का अनिता जी थोड़ा सा चै कीजी कहीं ना कहीं मिश्टेक वाए शीवरा जी कोई बात नहीं से श्याम गैलोत जी सर और कौन मताएगा वीडी मीना जी आपका विसी है चलिए 21,000 रुपे हो जाएगा इसका डी हो मारा राइट आंसर है और क्यूसर नमर 13 देखिए एक त्री बुजाकार खेट की बुजाएं हैं वो है क्रम से 20 मीटर 21 मीटर और 29 मीटर लंबी है उस खेट में 25 रुपे है वो परती वर्ग मीटर की दर से फसल काटने का टोटल खर्ट जो होगा वो कितना होगा परकास चंदानी जी आपका भी सही है था रित्तू आपका भी सही है था चले तेरा का बताईए से तेरा का राइट आंसर कैसे होगा जी पुन्नम जी आपका भी सही था अनिता जी आपका भी चले तेरा का राइट आंसर कौन देगा सा शिवराज योगी जी बिल्कुल सही आपका श्याम गैलोत आपका भी चलिए 5250 रुपे टोटर खर जाएगा भी हो जाएगा इसका राइट आंसर क्यों सा नमर चौदा दो त्री भूजों के 26 प्रिल का अनुपाद है वो है च्यार अनुपाद तीन और उनकी उंचाईयों का अनुपाद है तीन अनुपाद च्यार तो इनके आदार की लंबाईयों का अनुपाद कितना होगा ये बताना है अनिता गोधारा जी, संजे कुमार, बिजे सोधरी, राजा समार जी, पुश्पाप का भी सही था चले चौधा बताईए चौधा का सयूतर क्या होगा प्रकास जंदानी, तनाराम जी, सर, और कों देकर आई टान्सरिस का वीडी मीना जी अपकी बार थोड़ा सा तैय कीजिए, कही ना कही थोड़ा सा मिश्टेक वाए आप से शाम गैलो, राजा जी आपका भी सही है, तिले सोला अनुपात नो हो जाएगा इसका दो नमर मारा सही उत्तर है और क्यूसर नमर पंदरा देखिए, कि बस केक पईये की तिरी जाय वो है सत्तर सेमी इसे 66 किलोमेटर परती घंटे की गत्ती से परती मिनट कितने चकर लगाने होगे पंदरा का राइट आंसर जी प्रकास जंदानी जी दो सो पच्चास जी बिल्कुल सी होता है गा राइट आंसर इसका और क्यूसर नमर सोला देखिए केक वरगाकार मैदान का छेतर पल है वो है 1764 वरग मीटर इससे च्यार गुना बड़े वरगाकार मैदान की परमीती कितनी होगी ये बताना है वीडी मीना जी अनित्ता जी आपका विशेता राम शुरूप परकास नीलम जी संज़ जी राम किसन सुनील रिचपाल जी सोनिया सिवराज ओके सर गोधार जी चले 16 का बताईए कौन देगा 16 का राइट आंसर जी 16 का से उत्तर है वो 336 मीटर हो जाएगा क्योशन नमर 17 देखिए वरगाकार रूप से मूड़ी हुई एक इस बात की तार है वो 121 वरग से में 6 तरफल गेरावा है इस तार को अगर वरगाकार रूप में मूड़ जाने पर जो वरितकार 6 तरफल होगा वो कितना होगा ये बताना है 17 का जी 154 वर किलमेटर जी से बिलकुल और अठारा देखिए चले दो क्यों सुनो रहे मैथ के कि किसी समद्यू भाव तरी बुज के आधार पर खींचे गए लंब की उंचाई है वो है 8 सेंटीमीटर और तरी बुज की प्रिमिती है वो है 32 सेंटीमीटर तो तरी बुज का 6 तरपल कितना होगा ये बताना है क्या बात है आप लोग मैथ में ज़्यादा परिशान हो रहे हो अगर ज़्यादा परिशान हो रहे हो तो कल से मैथ बंद कर दें अगर आप लोग कहो तो चले ठारा का राइट आंसर अठारा का सियूत्र कौन देगा सर सबसे पहले शिवराज योगी जी जी से बिलकुल सही है आपका चले ठारा का राइट आंसर है वो शाट हो जाएगा बी है पुस्पा आपका भी सही है अनिता जी आपका भी राइट आ रहा है क्यूसर नमर उन्नीस एक त्रीबुज ABC में बिंदू P, Q और R पर भुजा करम से AB, BC और CA का मद्द बिंदू है त्रीबुज ABC का चेतरफल है वो है 20 वर्ग इकाई तो त्रीबुज P, Q, R का चेतरफल बताना है केतना होगा गुनीज का स्यूत जी सुनिल जी, खुसबो जी इसके लिए लेक्से क्लास लगा देंगे चार बजे जी, गुनीज का राइट आंसर तनाराम जी, जी सर ओके, गुनीज का राइट आंसर है वो C हो जाएगा, पांच वर्ग इकाई चिले, 20 नमर देखिए एक खेल के मैदान की लंबाई और चोड़ाई करम से 36 मीटर और 21 मीटर है और खेल के मैदान की सीमा रिका के चार और है, वो 3 मीटर की दूरी पर पोलो को लगाना है तावसे पोलों की संक्या कितनी होगी ये क्यूसन तो रिपीट हो, उसके हम कल भी कर चुके थे परकास दी 20 का चले ये क्यूसन रिपीट हो गए, फिर भी बता दीजिए जी सर, 38 पोलों की चले मैद का लास्ट क्यूसन कि 4 रुपए 50 पैसे पर 30 मीटर की दर से 18 मीटर लंबे कमरे में पिछेतर सेमी चोड़ी कालेन लगाने का खर्च है वो 810 रुपए है तो कमरे की चोड़ाई कितनी है मैद का लास्ट क्यूसन ने बता दी जी सरीकी इसका राइट डांस जी शाम जी चार वजे से कर देंगे परकास जंदानी जी जी वेरी गुड बिलकुल सही है ओके इसका राइट अंसर है वो 7.5 मीटर हो जाएगा ओके तो बी मारा सही उतर है अनिता जी अनिता जी आपका भी सही है चलिए मैथ कंपिलिट हुई अब जी के स्टार्ट करते हैं पटा पटा आंसर कर देना सारे कि किताब के उपर रखे वे किसी लेंस को उपर उठाने पर यदि मुद्रीत अक्षरों का कार बढ़ता हुआ दिखाई दे तो लेंस कौन सा है 22 का राइट आंसर बिलकुल उत्तर लेंस होजएगा C राइट आंसर है नेक्स्ट है कि मनुष्य के सिरी का तापान है वो कितना होता है 37 ओकी बी राइट आंसर और 24 नमर है कि दूरदस्टी दो से पिडित वेक्ती को कौन सी वस्तों दिखाई नहीं देती है दूरदस्टी दो से पिडित वेक्ती को दूरवाले को नीगेट की वस्तों दिखाई नहीं देती है बी हो जाएगा और 25 नमर है कि मानों के आंसों में कौन से एंजाइम होता है जिसे जिवानों मर जाते हैं। जी बिल्कुल लाइसोजाइम। और 26 नमर है कि राजस्तान में दान चन चोपडा की हवेली कहां परस्तित है। दान चन चोपडा की हवेली बतानी है 26 का राइटांस है। ये बिलकुल सुजानगड में है और 27 देखिए कि बच्छावतो रामपूरिया गुलेचा शेटिया के वेली जो है वो राजस्तान में कहां पर है जी बीकानेर में ओके सो और 28 नमर है कि मरिग्या महल है वो कहां पर स्थीत है बैयाना वर्थपूर में है यह हो जाएगा राई टांसर जान ओर 29 देखिए कि नीमन मेंसे कौन सा गेंस है यू में हलकी हो ती है कि लोवा परचूर मातरा में है वो किस में पाया जाता है दूद में, अंडे में, रस्तारफलों में یا पिर हरी सब्जियों में ये बिल्कुल हरी सब्जियों में लोवा है वो परचूर मातरा में पाया जाता है D हो जाएगा, R itrauen और 31 है, कि तामबा मुखे रूप से विदुत चालन में उप्योग किया जाता है, क्यों किया जाता है, इसका रीजन क्या है, क्योंकि इसका गलनाग जो होता है, वो हदिक होता है, यह हो जाएगा राइट आंसर, और 32, उसमा का स्रोच चालन कौन सा है, जल, पारा, एलकोहूल या फिर इथर, जी, ओके पारा, परकास चंदानी जी, जी सर, दिनेश जी, मुरारी, श्यामगैलो, शिवराज योगी जी, चले 33, कि परकास के चिकने प्रिट से टकराकर वापस लोटने की गटना है, वो क्या कहलाती है, 33 का कौन देगा राइट आंसर, सुरेंदर जी, अनिता, मंजूर, इच्पाल, गोदारा जी, ओके सा, राइट आंसर 33 का है, वो हो जाएगा, परकास का प्रावरतन कहलाता है, राजा आपका विशीत असा है, परकास रंजीत, ओके, 34 देखिए, कि ये निमन लिकित में से, गोशला बनाने वाला एक मातर सांप कौन सा है, कौन सा सांप है, जो गोशला भी बनाता है, 34, जी, किंग कोबरा साहब है, भी हो जाएगा, और कुछ चैट में जो जवाब दे रहे हैं, वो भी यहीं चैट में कोशला बनाने की कोशीज कर रहे हैं, जी बेटा जी, चलिए, 35 देखिए, कि भारत में उपलब्द नीमन प्रिश्ततिओं में से राजस्तान में सरवादि ग्रूप से उपलब्द कون सी है, 35, जी बिलकूल सूर्य दूब की दिर्गावदी जु है, ये उपलब्दी है, जी प्रिश्टतिय है, वो राजस्तान में सरवादी गया, 36 देखिए कज की खाडी राजस्तान के उत्री पस्चमी रेगिस्तान के किस दीशा में है वो उताना है किंग रोही तराव जी जी बिलकुल सर कपील जी मिल जाएगी सर बिलकुल मिल जाएगी आपको डॉन्ट बरी 36 का देखिए सर क्या होजएगा सिव उत्र क्या बनता है जी बिलकुल दक्षिनी चेतर में है डी होजएगा राइट आंसर ऑर 37 है कि राजस्तान का वैज जीला जो आयताकार है और कज की खाडी तक फैला वा है जो दक्षिन पस्ची में पाकिस्तान की सीमा के बहुत नीकट है 37 जी बिलकुल जालोर सारे बीबी बतारों से पाकिस्तान की सीमा की साथ बहुत नीकट बताया था ऐसा नहीं कहाता कि पाकिस्तान की साथ सीमा बनाता है और 38 देखिए कि राजस्तान का वैज इल्ला जिसका आकार है वो पतंग अत्वा सम चत्रभुज जैसा है जिसकी पूर्वी और पस्चमी भाग है वो अंदर की ओर जुके वे हैं 38 का राइट आंसर जी एन सारन जी सरोल कौन बताएगा रितु जी सुरेंदर ओके सब गजेंदर सिंग जी शिवराज योगी जी कपियल जी टेलिग्राम चैनल बे ओके सब इसके राइट आंसर टौक हो जाएगा सी है वो सी उत्तर है और 39 है कि राजस्तान के उत्तरी पस्चमी रेगिस्तान परदेश के उत्तर में स्थित भाग कौन सा है उत्तर पस्चमी रेगिस्तान परदेश के उत्तर में कौन सा भाग स्थित है 39 जी बिलकुल पंजाब का मैदान है यह हो जाएगा और 40 नमर देखिए कि देश में 6 पल की देश्टी से राजस्तान का कौन सा स्तान है देखो कितना एजी क्यूशन है जी बिलकुर पहला स्तान है और रेगिस्तान का सबसे संपन जीला कौन सा है रेगिस्तान का सबसे संपन जीला 41 जी बिलकुल गंगानगर है और 42 है कि कौन सा जिला है वो रेगिस्तान शेतर में नहीं आता जी सर अजमेर नहीं आता रेगिस्तान में बाकी के सारे आते हो जाएगा और 43 है कि राजस्तान में रेगिस्तान का जो ढ़ाल है वो किस सोर है 43 जी बिलकुल दो नोर है और फोर्टी फोर देखे जो तत्वे ओक्सिजन पर किरिया नहीं करता जी चोमालिस का राइट आंसर जी आयोडीन और पैंतालिस है कि निमे लिक्त मेंसे कौन सा एक परकर्ती में अनुचुम्ब किये है जी सर ओक्सिजन और छ्यालिस नमर देखिए कि पानी का गनत वया देखता हम कब होता है जी यह हो जाएगा राइट आंसर और शेंतालिस है कि कपूर के छोटे-छोटे टुकड़े ही जल की स्टैपर नासते हैं इसका रीजन क्या है जी पर्स तनाओ के अकरण होता है यह हो जाएगा राइट आंसर और फोटी-एट है कि निमल लिखित में से कौन सी वह निचली वायू मंडली यह प्रत है जी फोटी-एट का राइट आंसर बता दीए जी सर यह थोड़ा सा मिस्स प्रिंटिंग है सो मंडल होना चीए था यह फोटी-एट है किस ताई चुमत बनाने के लिए किस दातू का प्रियोग किया जाता है जी कोबार्ट इस बात का यह हो जाएगा राइट आंसर और पच्चास नमर देखिए कि खानवा के युद के पच्चास बाबर द्वारा देली में सामराध्य स्तापना के समय जसल मेर का साथ से कौन था जी बिलकुर रावन जो लून करन था यह राव है थोड़ा समय स्प्रिणिंग है जालोर का कस्मिर किसको का जाता है जी बढगाओं को और बावन है कि रेकिस्तान का जल मेल कहराने वाले बाटूड़ा का कुवा है वो कौन सी जिल्ली में है रमेज चावडी जी जी सर 52 जी बाडमेर और त्रेपन देखिए किसने किरतिपाल को कित्तू एक महान राजपूत कहकर संबोधित किया था मैंने का था ना कुछ चैट करने वाले जो हैं जो चैट में रिपलाई कर रहे हैं वो किंकोबरा बन गए हैं यानि गोसला बनाने की कोशिस कर रहे हैं जी सर जी त्रेपन का राइट आंसर जी मूनोत नेंडशी के द्वार का गया था यह जी परकास चंदानी जी चोपन का राइट आंसर देखिए कि बनासूर का सहीद के नाम से परक्षात सहीद मेजर का नाम तेज इसका समन्द है वो जो अधपूर से था जिसे बनासूर का सहीद का जाता है जोपन जी शैतान सिंग कोशी हो जाएगा राइट आंसर और पित्वर नमर हमारा है कि बिकानेर की उससा का नाम बताना है जिसने बक्सर की युद में मारवाड की शेना है वो चीन भेजी थी अज्जे सिंग जी जी सर तरकास चंदानी जी पुनम दुर्गेस और कि सर्श्याम गैलोध चलिए पिस्पन का हमारा सही उत्र है वो जगा माराजा सरदार सी और चपन देखिए कि मुनी जिन विजय का जनम है वो किस जीले में वा था मुनी जिन विजय जी सर रूपाहली में वा था और रूपाहली जो है ये भीलवाडा में है तो दोनों याद रखिए पर्टिकुलर छेतर और जीले का नाम चले इसे इत्यावन नमर देखिए रेक सब्द का क्या मतलब है सा रेक से क्या तात पर यह है जी बिलकुल जागीर की अनुमानी तो वार्षिक राज्य जो है वार्षिक राज्य जी बिलकुल सी हो जाएगा और एठ्यावन देखिए कि नीमलेकित मैंसे कौन सा परदार्थ है अनुचुम्बक किये परदार्थ है जी से बिलकुल ऐल्यूमीनियम हो जाएगा डी है वो इसका सेयूतर है और फिफ्टी नाइन है कि चुम्बक तो बलकी एकाई है वो क्या होती है जी सर एमपे टरंग या मीटर दोनों कर सकते हैं सी हो जाएगा इसका सेयूतर फिफ्टी नाइन का एकाई की बात कर रहा है और चुम्बक तो एच्छे तर को नापते कैसे हैं कैसे मापते हैं साट का जी बिलकुल कैसे मापते हैं जी डी हो जाएगा इनमें से कोई नहीं है इसका राइटांसा और 61 देखिए कि राजस्तान के किस स्तान पर रेड, खंबधारी, सिरिनी के तीन परवुक, वर्गों, अस्तंधारी, सिरिसरिप और मतस्य के जीवास्म की पहली है वो व्यवस्तित खोज की गई है वेरी वेरी इपोर्टिंट जी 61 का सा बिलकुल पारेवार वे सोनों दोनों याद रखिए और 62 देखिए कि प्राची ने मतस्य जनपत की राजदानी विराटनगर में बीज़ की पाड़ी, बीम जी की डूंगरी और महादेव जी की डूंगरी आदिस्तानों पर उत्खनन कारिया पहली बार है वो गोनी 36-37 में किसके द्वारा किया गया था जी दैराम सहानी के द्वारा ओके सर अची हो जाएगा राइट आंस और 63 है कि राजस्तान के एक मातर देवी जो बीना पती के सत्य हुई थी जी निल जी ओके सा 63 का राइट आंस था जी बिल्कुल गेवर माता ओवर 64 देखिए कि खेजट बेर राइब भावानी के नाम से किस माता को जाना जाता है खेजट बेर राइब भावानी के नाम से 64 का सर जी बिल्कुल लूटी आली माता जी हो यह हो जाएगा और 65 हमारा है कि हाडोती का खुजराओ के नाम से विख्यात बंड़ देवराज सीव मंदिर का निर्मान है वो किस मेदवंसिय सास के द्वारा करवाय गया था सबसे पहले यह यादर किये कि बंड़ देवराज सीव मंदिर जो है उसको हाडोती का खुजुराव का जाता है किस वंसिय के द्वारा करवाय गया था मेदवन से असास को नहीं करवाया था यह यादर कि अब आब बता दीजी कि मेदवन से असास कोन था जी मलाई वर्मा था डी हो जाएगा और 66 है कि राजस्तान में ख्वाजा साहब की दरगा अजमेर के बाद सबसे बड़ा उस मेला है वो कहां बढ़ता है सबसे बड़ा तो अजमेर में बढ़ता है लेकिन अजमेर के बाद में कहां पर बढ़ता है यह बताना है जी बिल्कुल सुल्तानों तारकिन की दरगा जो कि नागोर में है वहां पर बढ़ता है सी हो जाएगा इसका सही होता ओके चले 67 किस हड़ा सासक द्वारा विज्ज दस्मी के दिन कोटा के परसिद दसरे मेले कहा है आईजन शुरुआ था दसरे मेला जो है कोटा का परसिद है किस हड़ा सासक ने किया था यह बता दिजिए 67 जी बिल्कुल राव मादू सिंग के द्वारा किया गया था बी हो जएगा यहाँ पर और 68 है कि भीम का मंडप नीमन मैंसे किस मंदिर को माना जाता है भीम का मंडप जी सर बिल्कुल रोजाना इसी टाइम होता है साड़ी नो बजे स्टार्ट होता है रोजाना और जट तक मारा एकजाम नहीं हो जाता डेली चलेगा साड़ी 11 बजे हिंदी इंगलिज का और साड़ी 9 बजे पूरा पेपर जी बिलकुल 68 जी भीम चोरी को ये हो जाएगा और 69 देखिए बिलकुल जी सा की राजे का पर्थम यातायत पारक है वो कहां परस्तित है कोटा में स्तित है D हो जाएगा और 70 देखिए कि निमन में से कौन सा मेला गराशिया समदाय का शिरोही में लगने वाला मेला है गराशिया समदाय का भी है और शिरोही में भी लगता है जी बार्कडेश्वर का मंदिर जी बिल्कु ले हो जाएगा और 71 शिरोई के किस मंदिर को प्रेमियो यानि रस्या और बालम का मंदिर भी कहा जाता है जी कुमारी कन्या का मंदिर और 72 किस मंदिर को सपने से बना मंदिर कहा जाता है जगदी समंदिर तेतर है कि कौन सा चेतर है वो राजस्तान की ओपन एर आर्ट गेलरी के नाम से विख्यात है ओपन एर आर्ट गेलरी के नाम से बिल्कुल शेकावाटी चेतर और 74 है कि राजस्तान के परशिद लोग देउता तलिनाद जी का वास्तिविक नाम क्या था जी गंगा देउता भी हो जाएगा और 75 भी देखिए कि जालोर के परशिद लोग देउता तलिनाद जी की मूर्ती है वो किस तान पर लगी हुई है वास्तिविक नाम पढ़ चुके अनकी मूर्ती बता दीजिए जी बिलकुल पंचमुकी पाड़ी जो की जालोर में है तो दोने आदर की पंचमुकी पाड़ी और जालोर तो भी हो जाएगा राइट आंस और 76 कि हरी राम जी बाबा के संदर में कौन सा यूगम है वो सही है जी बिलकुल पहला सी है कि ये सरम्धत्स का इलाज करते थें साम के काटने का इलाज करते हैं और 77 कि जो द्रिड राखे धर्म को तही राखे करतार किस वंस का राजवा क्या था है ये बिलकुल कोही लंस का तासी हो जाएगा और 78, कि कुम्बा द्वारा रचीत एक लिंग महाकावे पुस्त के अंतिम भाग में कुम्बा के किस वेतनिक कवी ने लिखा है बिल्कुल कान्य व्यास की दवारा लिखा गया थे यह हो जाएगा और 79, करनल जेम्स टोड ने किस गुहिल सास को सिपाई का अंस कहा है जी राणा सांगा को और 80 नमर देखे कि हुडा समेलन आयजथ होने से पूरो किस सासक के मर्तिव हो गई थी यानि जिस सासक ने हुडा समेलन की योजना बनाई थी उसकी मर्तिव हो गई थी फिर इसके देक्स ता एक शी ओर के द्वारा की गई थी तो जिसने योज़ना बनाई थी जिसकी मर्ति हुई थी उसके बारे मिता दीजिए उसका नाम क्या था जिस संग्राम सी दीवित्य हैं यह हो जाएंगा और एटी वन कि मारवाड के किस आसकी मर्तियों मुसलमानों के विरुद पाली पदेश की रक्षा करते हुई हुई थी जिसे बिल्कुल राव सी की हुई थी और एटी टू कि महारणा अजीद सी ने किस मुगल बादस्या के साथ संदी कर अपनी लड़की का विवाब बादस्या के साथ कर दिया था जी फरुक सीर के साथ जी बिल्कुल सी हो जाएगा और एटी फोर देखिए कि नीमल निकित मैंसे चुम्ब की अपरदात कौन सा है जी नीकिल है वो चुम्ब की अपरदात है यह हो जाएगा और एटी फोर है कि चुम्ब की अपरवर्ती की काई है वो कौन सी है जी एटी फोर जी हेनरी जी बिल्कुल सी हो जाएगा और 85 देखिए कि परमानों का सबसे हलका कन कौन सा है 85 जी इलेक्ट्रोन है सबसे हलका यह हो जाएगा और 86 है कि चालकता को परदर्शित कौन करता है चालकता को कैसे परदर्शित किया जाता है जी बिल्कुल यह हो जाएगा राइट आंसा और 87 देखे कि गिल्बेट का मातरक क्या है सुरी गिल्बेट जो मातरक है वो किसका मातरक है जी जुम्कतव है वायकबल का मातरक है इसका राइट अनसर D हो जाएगा और 88 देखे कि लेक्ट्रोन की तरंग परकृती है सवर प्रतम किस के द्वारा दी गई थी इलेक्ट्रोन की तरंग परकरती सबसे पहले किस ने दी थी डी ब्रांगली के द्वारा और 89 देखिए कि इस सरदास मोदी की हवेली है वो कहां परस्तित है इस सरदास मोदी की हवेली जी जून जूनों में है यह जी बिलकुल ही हो जाएगा और क्योशन नमबर 90 देखिए कि राजस्तान में जांगीर के महल है वो कहां पर है जांगीर का महल जी बिलकुल दीव सिंग जी पोस्कर में है जी चले 91 देखिए कि बुंदी के रंग महल का निर्मान है वो किसके द्वारा करवाया गया था 91 का कौन बताएगा सर्ण रोसनी बाजकर जी रमेज चाबडी बरत जी बरत जी शीराज योगी जी आपका भी सही आ रहा है विकास जी रिचपाल राज़ा ओके सिवराज जी शीलवर ओके सर निदी चले चातर साल ने करवाया था इसका सी हो जाएगा और 92 देखिए कि पत्तर के कुलाडी पोलीस कियवे पत्तर के ओजार और हड़ी के ओजार आदी है वो किस काल की विशेष्था है एक तो पत्तर के कुलाडी दूसरा पोलीस कियवे पत्तर के ओजार तीसरा हड़ी के ओजार ये तीनों जो है किस काल की विशेष्था बताता है जी नव पासान काल की C हो जाएगा इसका और 93 देखिए कि आंदर साथवान वंस का सासक जिसे पर्थम आंदर समराट कहा जाता है जी बिल्कुल पुल मावी को कहते हैं ये हो जाएगा और 94 है कि वरकरी संपरदाय की स्तावना है वो किसके द्वारा की गई थी जी नाम देओ के द्वारा और किस संद 95 है कि सुपी मत के कादिरी सिलसिले से परवावीत महीला कौन सी थी जी बिल्कुल जहां आ रहा थी भी हो जाएगा इसका भी और 96 है कि कि किस क्रांतिकारी को सांडर्स की हत्या की केस में फांसी की सजा दी गई थी जी सुक देव को किस और 97 भारत सवतंतता दिनेम गुनी सो 47 ब्रिटीश संसद में पारित है वो कब हुआ था 97 जी सर चार जुलाई गुनी 47 को चले 98 कनाड़ा को USA से अलग करने वाली रेखा कौन सी है जी बिल्कुल 49 डिगरी जी बिल्कुल सी हो जाएगा 49 डिगरी साथ में वो तरी एक सांस याद रखना है और तले आज के टेस्ट का सेकेंड लास्ट क्यूशन कि चावल और गेहों के बाद भारत का तीसरा सबसे मेत्रपुन खादान जो है वो कौन सा है 99 साथ जी बिल्कुल जवार है और यह रा क्यूशन नमर सो आज के टेस्ट का लास्ट क्यूशन कि भूरी रेतिली मीटी से किस तत्वय की अधिक्ता होती है सो का राइट आंसर कौन देगा स्लास्ट क्यूशन का राइट आंसर सा रितू जी रमेज छाबडी जी सिलेंदर अर्जुन ओके सर नाइट्रोजन हो जाएगा इसका ओके सर तो जितने भी लोग आप लोग देख रहे हो या फिर नए हाई हो तो रोजाना याद रखना है फिक्स टाइम पे चाहिए नोटिपिकेशन पहुंचे या फिर ना पहुंचे रोजाना साड़ी नो बजे शाम को रोजाना ये टेस्ट रहेगा और दिन में साड़ी ग्यारा बजे फिक्स है हिंदी अंगलीज का टेस्ट होता है तो वो भी आप जोइन कीजे इसके लावा जैसा कि मैंने पहले भी बताया था दूसरी चैनल का लाइव टेस्ट का तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है वो आप जोइन कर लेना वहाँ पर रेलवे की करनट फिर की और SACGD की लाइट टेस्ट होती है LDC की भी होती है तो वो भी आप जोइन कर सकते है PDF सर आपको लेनी है टेलिगराम से टेलिगराम का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है अगर आपके पास टेलिगराम से पहले है आपके पास है पहले से तो वहाँ पर पर रेला सारण सर्च कर लिजे जिसी बिल्कुँ सर Facebook पर भी लिक मिल जाएगा वहाँ पर भी आप रेला सारण सर्च कर सकते हो Thank you sir, good night